देखिए Class-10 के चैप्टर 8 का जो एग्जाम्पल 4 है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है in a right triangle A B C right angle at B if tan A is equal to 1 then verify that 2 sine A cos A is equal to 1। तो क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है ए बी सी, यहाँ पर मैंने एक ट्राइंगल ए बी सी बना लिया है जिसमें बोला गया है कि राइट एंगल एट बी, जो 90 डिग्री का एंगल है वो बी पर है, तो यहाँ पर बी बना लेंगे हम। हमें बोला गया है आगे कि टेन ए वन है, टेन ए की वैल्यू अगर 1 है तो तब हमें ये चीज़ वेरीफाई करनी है, ठीक है। तो देखिए हमें दे रखा है टेन ए की वैल्यू 1, तो हमने यहाँ पर टेन ए की वैल्यू 1 लिख ली है, जिसके अपॉन में कुछ नहीं होता उसके अपॉन में हम 1 लगा सकते हैं, ठीक। अब जो हमें वेरीफाई करना है उसमें आ रहा है साइन ए और कॉस ए। अब वेरीफाई जो हमें करना है उसमें साइन और कॉस आ रहा है, तो साइन और कॉस की वैल्यू हमें मालूम नहीं है, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, वेरीफाई करने से पहले साइन ए और कॉस ए की वैल्यू हम यहाँ पर फाइंड करेंगे। जब साइन ए और कॉस ए की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी तो हम इसको वेरीफाई कर देंगे। अब साइन ए और कॉस ए की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, देखिए जब भी एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो की वैल्यू गिवन हो, जैसे यहाँ पर टेन ए की वैल्यू दे रखी है और किसी भी और ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो की वैल्यू निकालनी हो, तो सबसे पहला काम क्या कर लेते हैं, जिसकी वैल्यू दे रखी है, जैसे टेन ए की वैल्यू यहाँ पर दे रखी थी वन अपॉन वन, यहाँ से इस वैल्यू को लिख लेते हैं और इसके बाद जो टेन का जो फॉर्मूला है उसको लिख लेते हैं। टेन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। अब हम यहाँ से क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो एंगल ए यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो एंगल ए जिस पर बना हुआ होता है वो लाइन बेस हो जाती है, तो ये तो हो गया बेस, ए बी तो हो गया बेस। इस एंगल के सामने वाली जो लाइन हो गई वो हो जाएगी परपेंडिकुलर, 90 डिग्री के सामने वाला हो जाता है हाइपोटेनियस। तो यहाँ पर परपेंडिकुलर आ रहा है ऊपर, और यहाँ पर कितना आ रहा है ऊपर 1, तो जो परपेंडिकुलर के लिए काम करेगा ये 1 काम करेगा, और ए के लिए परपेंडिकुलर इसके सामने वाली लाइन यानी कि बी सी ये हो जाएगा, तो 1 1 के साथ हम यहाँ पर रेशो को वैल्यू में कन्वर्ट करने के लिए हमें एक कांस्टेंट लगाना पड़ता है, जो कि हमने यहाँ पर लगा लिया है के, तो 1 के आ जाएगा। बेस की अगर हम बात करें तो बेस क्या हो जाएगा ए बी के लिए, ए के लिए ए बी, तो बेस यहाँ पर कितना है 1, तो यहाँ पर भी 1 के साथ कितना आ जाएगा, के आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखिए साइन और कॉस ए की वैल्यू निकालने के लिए पहले हमें पाइथागोरस थ्योरम से ये वाली जो ए सी लाइन है इसको निकालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे in triangle A B C और इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। जब पाइथागोरस थ्योरम में लगाएंगे तो 90 डिग्री के सामने वाली जो लाइन होती है ए सी उसका स्क्वायर आ जाएगा इक्वल जो बेस है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, बेस यानी कि ए बी स्क्वायर और प्लस जो परपेंडिकुलर यानी कि बी सी, बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो अब ए सी कितना है हमारे पास, ए सी हमें फाइंड करना है। ए बी कितना है हमारे पास, ए बी हमारे पास वन के, ये इसका स्क्वायर आ जाएगा। बी सी कितना है हमारे पास वन के, ये भी इसका स्क्वायर आ जाएगा। ए सी स्क्वायर तो ऐसे ही रखेंगे, वन को हम हटा भी सकते हैं यहाँ से, तो वन का स्क्वायर वन ही होता है, के स्क्वायर के स्क्वायर, ठीक है। तो वन को हम यहाँ से हटा भी सकते हैं, प्लस वन यहाँ पर भी के स्क्वायर आ जाएगा, तो ए सी स्क्वायर को आप ऐसे ही रखें, के स्क्वायर के स्क्वायर कितना आ जाता है, टू के स्क्वायर। अब हमें ए सी निकालना है, जिसकी वैल्यू निकालनी है अगर उसके ऊपर स्क्वायर होता है तो उसके ऊपर से स्क्वायर हटाकर सामने वाले पे हम रूट लगा सकते हैं, तो टू के स्क्वायर के ऊपर रूट आ जाएगा, ए सी के ऊपर से स्क्वायर हट जाएगा। ए सी इज इक्वल टू, अब इसमें से वो चीज़ बाहर निकलती है जिसका स्क्वायर होता है, तो टू तो निकल नहीं पाएगा क्योंकि टू का स्क्वायर नहीं है, आ, तो टू तो इसके अंदर ही रहेगा, के का स्क्वायर हो रहा है, इसके ऊपर पावर टू है तो ये निकल जाएगा और के आ जाएगा। तो ए सी हमारे पास आ चुका है अंडर रूट टू के, ठीक। अब हमारे पास तीनों की तीनों साइड मालूम है हमें, तो हम सबसे पहला काम क्या करेंगे, जिसकी ज़रूरत है, साइन ए की ज़रूरत है, कॉस ए की ज़रूरत है, सबसे पहले हम साइन और कॉस ही यहाँ पर निकालेंगे। तो सबसे पहले जब साइन ए निकालेंगे तो साइन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। तो अब साइन ए जो परपेंडिकुलर है, साइन के ए के लिए परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, एंगल ए यहाँ पर बना है, इसके सामने वाली जो लाइन है बी सी वही परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो यहाँ पर ये आ जाएगा बी सी, और हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस होता है 90 डिग्री के सामने वाली लाइन यानी कि ए सी, तो ये कितना आ जाएगा ए सी यहाँ पर, ठीक है। तो साइन ए की अगर हम बात करेंगे तो बी सी हमारे पास कितना है, बी सी हमारे पास वन के, यानी यहाँ पर ओनली के भी हम लिख सकते हैं, और अपॉन में जो ए सी है, ए सी हमारे पास कितना है अंडर रूट टू के, तो ये के से के कट जाएगा और हमारे पास आ जाएगा sine A is equal to one upon under root two, ठीक है। अब यहाँ से हम कोस ए की वैल्यू निकालेंगे, तो कोस कितना, कोस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस। अब ए के लिए बेस क्या होगा, ए जिस लाइन पर बना होता है वो बेस होता है, तो ए बी क्या हो जाएगा इसके लिए बेस, तो यहाँ पर ए बी और हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस 90 डिग्री के सामने वाली लाइन होती है, तो ये कितना आ जाएगा ए सी। तो जो कॉस ए आ जाएगा हमारे पास, तो ए बी हमारे पास कितना था वन के यानी के, और ए सी हमारे पास कितनी आई अंडर रूट टू के, ठीक है। तो के से के कैंसिल हो जाएगा, कॉस ए की जब वैल्यू देखेंगे तो ये भी one upon under root two आ जाएगी। अब जो हमें वेरीफाई करना था उसको लिख लेते हैं। वेरीफाई हमें करना था two sine A cos A is equal to one, तो two sine A cos A is equal to one को वेरीफाई करना था, हम इसमें से ले लेंगे L L H S. L H S का मतलब ये two sine A cos A ले लेंगे, टू साइन ए और कॉस ए, ठीक है। जब हम two sine A cos A यहाँ पर लेंगे तो अब आप यहाँ पर ये देखेंगे कि टू को तो आप ऐसे ही रखेंगे। साइन ए की अगर हम बात करते हैं तो साइन ए जो आया था हमारे पास one upon under root two आया था, one upon under root two, और मल्टीप्लाई कोस ए भी कितना आया था, one upon under root two, ठीक है। अब देखिए टू की वन से करेंगे टू आएगा, टू की वन से करेंगे टू आएगा, और अंडर रूट टू के अंडर रूट टू से करते हैं तो टू आ जाता है, ठीक है, रूट हट जाता है, तो टू से टू कट जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। हमारे पास आया वन, और यही हमारे पास क्या था, आर एच एस था। ये देखिए, तो वेरीफाइड ये हो चुका है, ठीक है, वेरीफाइड, ये इसका आंसर।